Assalamualaikum friends, मुहीन बात कर रहा हूँ, आज का हमारा ये जो lecture होगा, वो Microsoft Word के सिलसिले में होगा, आज हम देखेंगे किस तरीके से spacing यूज की जाती है, तो सबसे पहले spacing से start लेंगे, फिर जहां तक हम जा सके, वहां तक जाएंगे, इस lecture में, तो Microsoft Word की file मेरे पास open है, मैं आपको title चेक करवा देता हूँ, ठीक है, ये मेरे पास Microsoft Word की file open है, और आज हम सीखने वाले हैं, जैसे मैंने बताया, spacing, यानि कि आपने कितना space देना है, यानि normal जो हम रखते हैं, space जो हमारे by default होता है, वो होता है single space, और उसके बाद जो है double space भी होता है, और 1.5 space भी होता है, और भी तरीके होते हैं, spacing के, वो मैं आपको साथ साथ बताऊंगा, तो spacing basically जगा provide करता है, white space provide करता है, तो वो आप अपनी मर्जी से, अपने content के साब से, आप space spacing कर सकते हैं, single spacing भी कर सकते हैं, double spacing भी कर सकते हैं, जितनी चाहें आप spacing कर सकते हैं, अब visually impaired persons के लिए ये थोड़ा सा problem हो होता है, कि उसे यह नहीं पता चलता कि कितना space हो रहा है, वो सिर्फ math को ही जहन में रख सकता है, कि ठीक है, 1.5 spacing थोड़ी कम होती होगी, 2 से, ठीक है, double spacing से थोड़ी कम होती होगी, इसी तरीके से अगर 2.5 है या 3 है, तो वो ज्यादा होती होगी, तो numbers बढ़ते रहेंगे, तो spacing जादा होती रहेंगी, numbers कम होते रहेंगे, तो spacing कम होती रहेंगी, तो यह concept visually impaired person को बनाना चाहिए, और फिर जब आपको कोई की काम देता है, तो वो खुद आपको बताता है, यानि कि आपके पास कोई आता है letter के लिए, तो वो आपको खुद बताता है कि उसकी requirements क्या है कितना उसको spacing चाहिए, तो आप उसको चेक करवाते हैं, देखें, आप इतना मांग रहें, तो बोलता है नहीं, इतना नहीं, फिर आप उसको spacing चेंज करके दिखाते हैं, फिर आप उससे पूछते हैं, इतना, तो वो okay कर देता है, तो जितनी उसको चाहिए होती है, वो okay कर यह आपको बोलता है थोड़ा से और बढ़ाओ थोड़ा से कम करो तो उससे आपका मसला है हो जाता है कि आपको बिश्चक नजर नहीं आरी स्पेसिंग लेकिन आपको नंबर से आइडिया हो रहा है तो आप उसको कम ज्यादा करके दिखा सकते हैं इतनी स्पेसिंग चाहिए भई ठीक है और स्टम मैं यहां वर्ट पे मौजूद हूं तो मैं आपको चेक कराता हूं किस तरह की से की से भी रखता है शॉटकट की से भी और होम रिबन में भी जाके तो सबसे पहले मैं यहां पर देखिक वर्ट है तीनों अलाइन अब यहां पर मैं सबसे ओपार जाउँगा मौइन capacity मैं और यहां पर मैंने इसको क्या आप अप कर दिया अब यहां से मैं चाहता हूं डबल स्पेसिंग तो मैं ctrl to press करूंगा तो यह मैंने ctrl to press कर दिया अब मैं चेक करता हूं अच्छा unselect करना लाज़मी है यह इंसलेक नहीं करेंगे तो आगे फिर आप जो लिखेंगे वह भी उसी स्पेसिंग में आएगा तो इसलिए लेफ्ट एरो राइट एरो करके इसको एक बार अन सेलेक्ट कर दीजेगा जब आप सेलेक्ट कर देते हैं तो यहां पर चेक करते हैं इंसर्ट प्रेस कर रहा हूं मैं ठीक है आपने सुना पहले लाइन स्पेसिंग सिंगल थी अब डबल हो गई अब मैं खान पर एक्टिवेट करता हूं 1.5 ठीक है यह खान को मैंने सेलेक्ट कर दिया अब इसको मैं चाहता हूं कि 1.5 हो तो मैं कंट्रोल 5 प्रेस करूंगा ठीक है और आप इसको चेक करते हैं ख अब इसको मैं सेलेक्ट करता हूं इस पर मैं सिंगल स्पेसिंग करता हूं और कंट्रोल 1 से होगी सिंगल स्पेसिंग यह हो गई ठीक है अब मैं इसको चेक करता हूं ओ सिंगल स्पेसिंग ड Dazu पलाइई की और प्रण स्पेसिंग अप्लाइए की सबसे ओपर जा के देखते हैं मोंच से अंगह स χीओ ऑफिर इन से करते हैं और इंसे को डबल एस पर अब दुब़ार हम चेक करते हैं खान को 1.5 लाइन टीक है और टीसरा लाइन स्पेसिंग सिंगल टीक है तो इस तरहीके से कीबोर्ट के शौटकर्ट से आप 1 और डबल इस पेस और 1.5 पेसिंग दे सकते हैं अब इसको मैं कीस से आपको करके बताता हूं कि कीस से की तरीके से करते हैं अब मैं इसको सबसे पहले रिमूब कर देता हूं कंट्रोल एक से अब मैं यहां पे टाइप कर रहा हूं दूबारा से पाकिस्तान भाज़ेश करने के बाद के प्रेस्क कर रहा हूं के फॉर किंग ठीक है यह आपको बता रहा है 1.0 बटन यानि के सिंगल स्पेसिंग के लिए पहला बटन है जब आपने के प्रेस किया अब मैं यहां से टैप से मूव करता हूँ 1.15 की की शॉटकट्स में आपको यह नहीं मिला था 1.15 ठीक है अब मैं दुबारा टैप कर रहा हूँ 1.5 बटन ठीक है यह वह हमने की से भी अपलाई किया था टैप 2.0 यह हमने अपलाई किया था की से ठीक है शॉटकट की से अब दुबारा टैप करता हूँ 2.5 शॉर्टकट की इस पर यह मौझूद नहीं था ठीक है यहां पर है अब मैं दुबारा टैप कर रहा हूं 3.0 ठीक है यह भी मौझूद नहीं था और यहां पर है लाइन स्पेसिंग ऑप्शन ठीक है इस ड्राइलग में मौझूद है टैप करते हैं एक बार फिर यानिकि रिमूव कर किया जाता है स्पेस को इस बटन को अप्लाइ अप्षन्स दे अब इस पर स्पेस कर देता हूं अब इसको चेक करते हैं लाइन स्पेसिंग वन लाइन जो नंबर है उनको नहीं कर रहा है लेकिन उसकी जो स्पेसिंग वहां से प्रॉपर हमने 1.15 लगाई है अब एक पर तबह इसको नीचे करता हूं एक एक और यहां पर मैं लिखता हूं कर आची कि इसको सेलेक्ट करता हूं सेलेक्ट हो गया और यहां से में अल्ट एच और प्रेस किया कर रहा हूं मैं 3.0 अब मैं 33.0 पे स्पेस करता हूं अब कराची को चेक करते हैं लाइन इस ने इसको क्योंकि स्पेसिंग बकाईदा तोर पे डेसिमल में ने थी प्रॉपर थी तो इस लिए जो इसको कंसिडर किया रेकेनाइस किया तो इस तरहीके से आप कर सकते हैं और अब मैं दुबारा उसमें जाता हूं डायलोग में क्योंकि उसमें एक दो बड़ी इ अब मैं के प्रेस करता हूं अल्ट एच करके अब यहां से मैं टैप करता हूं यह लाइन स्पेसिंग ऑप्शन का बटन है तो इस पर हम जाएंगे और इस पेस करेंगे ज़िए जनल इंडेक्ट ऑफ स्पेसिंग तीक है यह पहला इसका डायलोग है अब टैप करते हैं अब टैप करेंगे यहांसे यह प्रिव्यू है अगर आप इस बटन को प्रैस कर देंगे तो यहाँ पे जितनी भी आप settings अभी करने वाले हैं वो सब की सब next time से Microsoft Word जब आप कोलेंगे तो वो सब की सब apply होंगी ठीक है आपका जो layout है वो अब जो आप default कर देंगे उसको उस हिसाब से आएगा जो spacing आपने set की है जो भी आप यहाँ से आगे मजीद setting हम देखते हैं आप set करेंगे वो ही हर file को बनाते वक्त Microsoft Word पे apply हुआ होगा जिस तरह अभी normal हुआ होता है तो अब यहाँ से आप इसको अगर default बना देते हैं तो यह सब कुछ default हो जाएगा टैप करेंगे यहाँ से OK, Cancel indent and spacing tab ठीक है अब यहाँ से हम देखते है alignment left ठीक है यह नहीं कि यहाँ से भी आप जाके अपने aligning check कर सकते हैं down arrow कर रहा हूँ है centered, right, justified, justify low, justify medium, justify high ठीक है यह सारी हैं यहाँ पे और आप जो भी चाहें कर सकते हैं यहाँ से भी जहन में alignment तो की है लेकिन यहाँ से भी आप कर सकते हैं ठीक है, अब मैं इसको default पे left पे रख देता हूँ outline level body text ठीक है यह है कि body styling है अब down arrow कर रहा हूँ है यहाँ से level 1, ठीक है तो tap करेंगे यहाँ से left dash the right यानिके left से right पे ठीक है यह जो हुआ हुआ है stem left से right हुआ हुआ है कि जो लिखेंगे हम left से right जाएगा आप इसको change भी कर सकते है right left से यानिके right से left पे ठीक है यह अगर आप कुछ जैसे उर्दू लिख रहे हैं अगर आप यह कोई ऐसी लेंगविश लिख रहे हैं तो आप यह यह यूज कर सकते हैं ठीक है अब ट्रैप कर रहा हूं मैं यहाँ से बिफोर टैक्स जीरो यह स्पेसिंग का है यह भी आफ्टर स्पेसिंग है यानिके टैक्स के बाद जो स्पेस है इसमें क्या क्या ओप्शन है डॉनरो से चेक करते हैं फिर्स लाइन हैंगिंग यह बाइडिफोर्ट नन पर होता है और फिर्स लाइन मतलब यह कि फिर्स लाइन से यह स्टार्ट हो जाएगा अब इसको टैप करते हैं अब आ यह बहुत करेंद करें ङॉपक्षिघ तो मैंने इसके बारे में पड़ा भी काफी है तो यह यहना यूज नहीं होता item तो मैंने ताश तक कैसको यूज नहीं किया तो फिसलिये मैं आपको भी रेकेमेंड कर Σाट करते हैं तो इसलिये मैं आपको भी रेकमेंड कर सकते हमдо एक ओन से इट आपके खोनद के सिरो अपर जियो नहीं पहलते हैं यस करने कि जैबके लिखने के बाद सपेसी वह आठ पॉइंट थै लाइन स्पेसिंग मल्टिपल इसको डॉन एरो चेक करते हैं इक्जैक्ली एट लीस्ट डबल वन पॉन पाइव सिंगल ठीक है यह सारी स्पेसिंग यहां पे कुछ और भी है ठीक है आपने देखा आपके पास विराइटी यहां पे मजीद आपको मिल गई है इसको मैं मल्टिपल पे रख रहा हूँ एक्ट्री मल्टिपल यानि थ्री हो स्पेसिंग यह वापस हम घूम फिरके वहीं पे आ गए जहां से हमने स्टार्ट किया था तो मैं इसको अभी स्केप कर देता हूं क्योंकि यह मुझे स्टेम जरूरत नहीं है मैं नॉर्मल पे ही का करता हूं को अफिशल काम होगा तो मैं इसको स्टेम के लिए طौक्रेप कर देता हूं करता हूं इसका धाल कर कके अबसेट कर के अब यहाँ ऐसे आप मुझूद एक काम और करना होता है आपने ताकि आपकी जो फॉर्मेटिंग है वह प्रापर हो जो आपकी डॉक्नमिट मेनेजमिंट है जो लो ड WOMAN है वह प्रापर मेंनेजमिंट हो तो उसके के लिए आपको ले आउट में जाना है ताकि आप अपने ले आउट सेट करें तो आज के लेक्चर के लिए इतना ही काफी है लेकिन अब आगे बढ़ने से पहले मैं इस लेक्चर को स्टॉप करता हूं और फिर इंशाला मिलते हैं नेक्स लेक्चर में